तो अगर हमको दोनों लाइंस के बीच का एंगल निकालना है थीटा, और हमें वेक्टर्स के डायरेक्शन रेशियोज पता हैं, और या लाइन कह लो, लाइन के डायरेक्शन रेशियोज पता हैं, डा-, लाइन की डायरेक्शन के अलोंग कोई वेक्टर पता है, और एक जनरल डायरेक्शनल वेक्टर आप रेशियोज से बना सकते हैं, और आपको एक्चुअल डायरेक्शन यानी ए कैप यानी एक्चुअल डायरेक्शन पता है, सिमिलरली लाइन एल टू के लिए आपको पता है, तो उनके बीच का अगर एंगल थीटा है, उन लाइंस के बीच का एंगल, तो आप इस फार्मूले को अच्छी तरीके से जानते हैं कि A dot B equal to A का मॉड बी का मॉड इंटू उनके बीच के एंगल का कोसाइन। ये तो बात आप अच्छी तरीके से जानते हैं। चाहो तो इसमें ए वेक्टर और बी वेक्टर सीधे रखो, यहाँ पर उनका डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो आएगा आपका ये A one A two plus B one B two plus C one C two. जब हम दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो आपको पता है कि आई जे के, के जो आई, आई का जो कंपोनेंट है, जे जे का जो कंपोनेंट है और जो के, के का कंपोनेंट है, उनको मल्टीप्लाई करके सिर्फ सम कर देते हैं, ठीक है। और उनका मैग्नीट्यूड, ए का मैग्नीट्यूड आ जाएगा A one square plus A two square plus A three square, और बी का magnitude B one square plus B two square plus B three square का रूट। तो जब कॉस थीटा निकालेंगे तो आपका ये आ जाएगा। चाहो तो आप कॉस थीटा अगर यूनिट वेक्टर में निकालो तो A cap dot B cap अगर आप निकालते तो ए का मॉड वन होता है, बी का मॉड भी वन होता है कॉस थीटा। तो यहाँ से कॉस थीटा आपका आ जाता है ए कैप बी कैप, जो कि एक्चुअल डायरेक्शन अगर पता हो यानी ए कैप और बी कैप तो निकाल लो। ए कैप ये और बी कैप ये, ए कैप ये और बी कैप ये, अगर इन दोनों की वैल्यू रखोगे तब भी यही आएगा। तो हमें मिला दो लाइंस के बीच का angle cos theta equal to this नीचे, where A one A two B A three और B one B two B three दोनों लाइंस के डायरेक्शन रेशियोज हैं। तो उससे हम दोनों लाइन के अलोंग एक जनरल वेक्टर, एक डायरेक्शन के अलोंग एक जनरल वेक्टर निकाल लेते हैं।
अब अगर दोनों लाइन परपेंडिकुलर हैं तो थीटा होगा आपका 90 डिग्री। अगर दोनों line, if both line are perpendicular, तो उनके बीच का एंगल होगा 90 डिग्री, जिससे कॉस थीटा की वैल्यू आ जाएगी जीरो, क्योंकि कॉस, कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है। तो जब जीरो रखेंगे तो ये नीचे वाला सब जीरो हो जाएगा, इधर के साथ केवल A one A two plus B one B two plus C one C three A C two, ये इतना टर्म ऊपर का जीरो आ जाएगा। और अगर बोथ लाइंस आर पैरेलल, यानी दो लाइंस पैरेलल हैं, इसका मतलब है कि दोनों की डायरेक्शन के बीच आइदर एंगल जीरो है और 180 है। या तो पैरेलल का मतलब होता है दोनों एक डायरेक्शन में या एक अपोजिट डायरेक्शन में एक इस डायरेक्शन में, लेकिन पैरेलल हैं। तो दोनों केसेस में हमने आपको बताया है कि जब दो वेक्टर पैरेलल होते हैं तो उनके आई आई, जे जे और के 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 कंपोनेंट जो होते हैं उनका रेशियो इक्वल होता है। तो पहली लाइन जो एल वन थी उसके जो डायरेक्शनल वेक्टर था जो कि डायरेक्शन रेशियो से मिलकर बना था वो ये था ए, और जो दूसरी लाइन थी एल टू उसके डायरेक्शन रेशियोज हमारे B one B two B three थे, यानी उनका एक जनरल डायरेक्शनल वेक्टर हमारा बना था B one I B two I B three I. ये डायरेक्शनल वेक्टर्स एक दूसरे के पैरेलल हैं, सिंस ये डायरेक्शन के लॉन्ग ही हैं। तो अगर ये पैरेलल हैं तो उनके रेशियो जो होंगे वो उन, वो इक्वल होंगे। इसका आई का रेशियो ए वन, इसका बी वन, तो A one by B one, A one by B one, गलत लिख दिया था वहाँ। फिर जे का ए टू, इधर जे का बी टू, तो A two by A two by B two, हम अरे बी वन सी वन कहाँ से लिख दिए हमने यहाँ पर, ओके। और हम्म, और इसका है ए थ्री और इसका है बी थ्री, यानी उनके डायरेक्शन रेशियो जो हैं आई जे और के के, उनका रेशियो इक्वल होता है। तो A one by B one, A two by B two और A three by B three equal हो गए। सी कहीं नहीं आ रहा है, वो मुझे लगता है वो ए बी सी ऐसे चलता है ना, ए बी सी कभी कभी दिमाग में कांटीन ए बी सी ऐसा, तो वैसे ही लिख दिया है। आप ऐसी गलती कभी मत कीजिएगा, थोड़ा सा कंसंट्रेट रहिएगा। एक्चुअली कंसंट्रेशन बिगड़ जाने का एक और कारण है, ये देखो मैंने यहाँ भी गलत कर रखा है कुछ, A one A two B one B two, ये ए, ये क्या आया था, ये ए वन बी वन आया था। देखो हमने कितनी गलतियाँ की हैं, ऐसे ही गलतियाँ होती हैं। ए वन बी वन, ये सी पता नहीं कहाँ से लिख दिया था बार बार। A two B two plus A three B three, C तो कहीं पिक्चर में ही नहीं था। तो A one A two B है ना, ए वन ए टू ये भी नहीं है, ए वन बी वन है plus A two B two है और plus A three B three zero, और ये A one by B one, A two by B two, A three by B three equal, इनके रेशियोज इक्वल। तो सी कहीं नहीं है, जहाँ जहाँ सी लिखा हो वहाँ आप चेक कर लीजिए। असल में कंसंट्रेशन बिगड़ जाने का एक और रीज़न था, मैंने वीडियो बनाया और वीडियो पता नहीं कैसे स्प्लिट हो गया। मैं अभी देखा तो वो आठ मिनट का पहले वीडियो अलग दिख रहा है और इसका अलग दिख रहा है, तो उसी के चक्कर में फिर मैंने इसको लिखा और उसके पहले भी शायद मुझसे ये सी सी कहीं लिख गया है, सी कहीं नहीं है, A one A two A three है, B one B two B three है, ठीक है। तो if both lines are perpendicular तो उनके डायरेक्शन रेशियो जो आई आई का, ये आई आई के डायरेक्शन रेशियो जो है मतलब एक्स के एक्सिस के अलोंग, सिमिलरली ए टू और बी टू दोनों के वाई एक्सिस के अलोंग है और A three B three Z axis के अलोंग है। तो इस तरह से आप दो लाइंस के बीच का एंगल निकाल सकते हैं, उनके परपेंडिकुलर और पैरेलल होने की कंडीशन चेक कर सकते हैं। समझ में आया? और इसको आप एपिसोड नंबर फाइव का एक्सटेंशन समझिए, क्योंकि वहाँ पर वीडियो कट हो गया था। और इसके बाद हम इसी फंडे पर पिछली जो दो लाइनें जो पढ़ रखी हैं हमने, लाइन इक्वेशंस, जो कि एक पॉइंट से जाती है और एक के पैरेलल है, और दूसरी जो टू पॉइंट से जाती है, ऐसे हमने दो इक्वेशन पढ़े, उनको इस कंडीशन पर चेक करेंगे, उनके बीच का एंगल निकालेंगे, ठीक है, और उनके पैरेलल होने की और परपेंडिकुलर होने की कंडीशन चेक करेंगे, ठीक है। तो ये आपका एपिसोड हुआ, इसको ढंग से एक बार आप कर लीजिए। मुझसे जहाँ जहाँ गलती से सी लिख गया है, जबकि सी कहीं था भी नहीं पिक्चर में, वो मुझे लगता है ए बी सी फ्लो में लिखता हुआ चला गया है। इसी फ्लो के चलते आपसे एग्ज़ाम में भी गलतियाँ हो सकती हैं। तो जैसे हमसे अभी गलती हुई तो ये दिखाता है कि ऐसा भी हो सकता है जिससे आपको एग्ज़ाम में नुकसान हो सकता है। आप फ्लो में अक्सर आप ए बी सी वगैरह सब यूज करते हैं कंटिन्यूटी साइक्लिक टर्म में, तो वहाँ से आपसे गलती हो सकती है, तो प्लीज़ बी केयरफुल, ओके। चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।